दोस्तों नमस्कार, डेली रीड बुक में आपका स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में SSC MTS के ऑफिशियल पेपर का अध्ययन करेंगे। यह पेपर 14/10/2021 को हुआ था, साढ़े बारह से दो बजे वाले शिफ्ट में। आज जो पेपर होगा वो छब्बीसवां पेपर होगा, यानी इससे पहले हम लोग 25 पेपर का अध्ययन कर चुके हैं और हमारा टारगेट है टोटल 42 शिफ्ट को कंप्लीट करने का, यानी 42 पेपर को पूरा करने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। और इस पेपर के अलावे हमने SSC CGL 2021 के भी ऑफिशियल पेपर का सारे शिफ्ट का अध्ययन कर चुके हैं और आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1 में जो 135 शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था उन सारे प्रश्नों का भी हम लोग अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निंगथौजा राजवंश द्वारा भारत के किस राज्य का शासन किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा मणिपुर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो है, वर्ष 1960 में महाराष्ट्र और डैश का गठन करके बम्बई राज्य का भाषाई आधार पर विभाजन कर दिया गया। तो इसका सही जवाब होगा गुजरात। अगला प्रश्न है, अभिनेता और राजनेता शत्रुघ्न सिन्हा की जीवनी का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा एनीथिंग बट खामोश। अभिनेता और राजनेता शत्रुघ्न सिन्हा की जीवनी का नाम है एनीथिंग बट खामोश। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य सुंदरेश्वर महोत्सव मनाता है? तो भारत का केरल राज्य सुंदरेश्वर महोत्सव मनाता है, केरल राज्य। अगला प्रश्न है, जो लोग द्विफोकसी लेंस लगाते हैं उनमें डैश पाया जाता है। तो जो लोग द्विफोकसी लेंस का इस्तेमाल करते हैं उसमें जरा दृष्टिदोष यानी प्राइजो बायोपिया होता है। अगला प्रश्न है, मृदा संरक्षण की निम्नलिखित प्रक्रियाओं में से किसको मल्चिंग कहा जाता है? तो मल्चिंग कहा जाता है पौधे के बीच खुली जमीन पर पुआल आदि कार्बनिक पदार्थ की एक परत बिछा दी जाती है। ऑप्शन चार सही होगा। अगला प्रश्न है, अपनी साहित्यिक कृतियों के लिए प्रसिद्ध बाणभट्ट किसके शासनकाल के दौरान प्रसिद्ध हुए? तो बाणभट्ट हर्षवर्धन के शासनकाल में प्रसिद्ध हुए थे बाणभट्ट। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर आठ, सर्केडियन रिदम शब्द किससे जुड़ा है? तो ये जुड़ा है शरीर घड़ी यानी बॉडी क्लॉक से है। भारतीय संविधान सभा ने किस वर्ष भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 को अंगीकार किया, जिससे जम्मू कश्मीर के लिए विशेष दर्जा और आंतरिक स्वायत्तता सुनिश्चित हुई? तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ उनचास।
क्वेश्चन नंबर दस है, तसोंगमो झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो तसोंगमो झील स्थित है सिक्किम राज्य में। किसकी आत्मकथा का शीर्षक सनी डेज है? सनी डेज है सुनील गावस्कर का आत्मकथा सनी डेज। अंग्रेज भौतिक विज्ञानी जेम्स प्रेस्कॉट जूल ने डैश के आधार पर आधार की रूपरेखा प्रस्तुत की, संरक्षण के सिद्धांत की रूपरेखा प्रस्तुत किए थे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मणिपुर के सगोल कांगजेई खेल को इस खेल के प्रति उत्साही लोगों द्वारा दुनिया भर में डैश के रूप में अनुकूल किया गया है। तो इसका सही जवाब होगा पोलो। डैश प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रियाओं के लिए उपयोग किया जाने वाला शब्द है जो ग्लूकोज और अन्य कार्बोहाइड्रेट अणुओं को बनाने के लिए प्रकाश आश्रित अभिक्रियाओं द्वारा संग्रहित ऊर्जा का उपयोग करता है। तो यह है केल्विन चक्र, ऑप्शन नंबर चार सही है। अगला प्रश्न है, गौतमीपुत्र सातकर्णी दूसरी शताब्दी ईस्वी में डैश साम्राज्य के महानतम शासक थे। तो ये थे सातवाहन साम्राज्य के महानतम शासक Gautamiputra Satakarni. Imperial Bank of India के राज्य के स्वामित्व में पारित होने के बाद भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये 1955 ईस्वी में किया गया था भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना। किस भारतीय लेखक को उन्नीस में the room on the roof पुस्तक, जिसे उन्होंने सत्रह की उम्र में लिखी थी, के लिए जॉन लेवेलिन राइस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन एक यानी रस्किन बॉन्ड। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, उस ऑपरेशन का नाम क्या था जिसके कारण हैदराबाद राज्य का भारत में विलय हुआ? तो ऑपरेशन पोलो, ऑपरेशन पोलो के द्वारा हैदराबाद राज्य का भारत में विलय हुआ था। भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान यानी national institute of water sports है? तो इसका सही जवाब होगा गोवा में। निम्नलिखित में से कौन सा बागान फसल की श्रेणी में आता है? तो कॉफ़ी बागान फसल की श्रेणी में आता है। चतियागिरी बिहार सांची में मनाया जाने वाला डैश पर्व है। चतियागिरी बिहार सांची में मनाया जाने वाला बौद्ध पर्व है।
क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने बांग्लादेश में 718 मेगावाट संयुक्त चक्र गैस संचालित बिजली संयंत्र के निर्माण और परिचालन के लिए रिलायंस बांग्लादेश एलएनजी और पावर प्लांट के साथ 200 डॉलर मिलियन के वित्तीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब होगा एशियाई विकास बैंक। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से किसने पहला यौगिक माइक्रोस्कोप बनाया था? तो जकारियास जॉनसेन के द्वारा पहला यौगिक माइक्रोस्कोप बनाया गया था, जकारिया जॉनसेन। निम्नलिखित में से कौन सा ओडिशा का एक लोकप्रिय त्यौहार है? तो धनु यात्रा ओडिशा का एक लोकप्रिय त्यौहार है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम प्रश्न, भारत की पंचवर्षीय योजनाएं डैश में प्रचलित योजनाओं के आधार पर तैयार की गई केंद्रीयकृत आर्थिक और सामाजिक विकास कार्यक्रम थी। तो इसका सही जवाब होगा यूएसएसआर। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो ही हम सत्ताईसवां पेपर लाएंगे यानी सत्ताईसवां पेपर का वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो इसलिए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। फिर मिलते हैं सत्ताईसवां पेपर में, यानी फिर अगले नेक्स्ट डे यानी सुबह छः बजे, एक सुबह छः बजे वीडियो आती है और एक शाम छः बजे। तो जो ही हम वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं, धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम।